हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहता हूं कि आ, क्या आप CONDOM यूज़ करते हैं? Are you using the condom? यदि आप CONDOM यूज़ करते हैं तो आप यस लिखें और उसका रीज़न भी दें। I am hoping कि आप इसको कमेंट बॉक्स में लिखेंगे और उसका रीज़न भी देंगे। If you are not using the condom, यदि आप यूज़ नहीं करते हैं तो वो आप नो लिखें और उसका रीज़न भी दें, क्योंकि ये बात करना बहुत ज़रूरी है। अ, मैं अपने डे टू डे लाइफ के जो है मेरी प्रैक्टिस, पेशेंट आके आर्गूमेंट भी करते हैं और बहुत ही एक रिजिड, एक बहुत ही एडिमेंटेड नेचर होता है। अ, बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे I mean man ने ये एक इशू बना रखा है कि भाई वो CONDOM यूज़ नहीं करेंगे। और कई बारी मैंने देखा है कि दो पार्टनर के बीच में कोई CONSULTATION, कोई समझ नहीं बन पाती है इस पर कि भाई हमें CONDOM यूज़ करना है या नहीं यूज़ करना है, या हमें सेफ़ टाइम जो है उसमें सेक्स करना है, या फिर हम फ्रीली कभी भी सेक्स करेंगे तो हम CONDOM यूज़ करेंगे। तो ना ही वो सेफ़ टाइम का चुनाव करते हैं, ना ही वो CONDOM यूज़ करते हैं, और उस चीज़ को वो बड़ा कैजुअली डील करते हैं। वो अपनी वाइफ के साथ हों या फिर वो किसी और जगह हों या फिर लोग मैरिड हों या अनमैरिड हों, तो ये एक बहुत बड़ा टैबू है, एक बहुत बड़ा मिथ है, एक बहुत बड़ी एक अज्ञानता है और ये एक बहुत बड़ी समस्या भी है। जब हम पेशेंट को एडवाइस करते हैं कि भाई आपको ल्यूकोरिया है या आपको फंगल infection है या आपको sexually transmitted disease होने का रिस्क है या आपको और दूसरी बीमारियों का रिस्क है, तो आप आइदर CONDOM यूज़ करें या फिर आप सेफ़ टाइम का चुनाव करें और क्लीनिंग का ध्यान रखें। तो एक सीधा सा क्वेश्चन, मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर आंसर होता है फीमेल का कि मेरे हस्बैंड CONDOM तो यूज़ करेंगे नहीं और मैंने बहुत कोशिश की, मैंने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन वो इस चीज़ को आ, समझने के लिए तैयार नहीं है, वो CONDOM यूज़ करने के लिए तैयार नहीं है। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या टैबू है, इसके क्या नुकसान हैं, क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि CONDOM यूज़ करना एक हेल्दी प्रैक्टिस है और अच्छी क्वालिटी का CONDOM यूज़ करना और भी ज़्यादा हेल्दी प्रैक्टिस है, क्योंकि उससे आपका प्लेजर बढ़ता है, उससे आपका ड्यूरेशन बढ़ता है और वो आपको सेम फीलिंग देता है। क्योंकि जो लेटेक्स, जो ड्यूरेक्स टाइप के जो कॉन्डम्स हैं वो आपके स्किन की तरह ही उनका नेचर होता है और वो उसी तरह से सेंटर सेंसिटाइज होते हैं और उसी तरह से वो कनेक्टिविटी डेवलप करते हैं और उसी तरह से सेम वो बिहेव करते हैं। पॉजिटिव पार्ट ये है कि उससे आपका ड्यूरेशन बढ़ता है, उससे आपका प्लेजर बढ़ता है, उससे कनेक्टिविटी बढ़ती है, प्लस एक प्रोटेक्शन यदि आप यूज़ करते हैं तो उससे आपके पार्टनर को और आपको दोनों को बहुत सारी बीमारियाँ होने की संभावना ज़ीरो परसेंट हो जाती है, जैसे HIV AIDS, sexual transmitted disease, leucorrhoea, fungal infection, white discharge और भी उससे जुड़ी हुई बहुत बीमारियां हैं। बट ये फोर फाइव प्रॉब्लम्स बहुत कॉमन है जो एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसमिट होती हैं और उससे दोनों ही लोगों के स्वास्थ्य को शारीरिक मानसिक रूप से बहुत नुकसान होता है। तो CONDOM यूज़ करना बहुत ही हेल्दी प्रैक्टिस है और उससे सेक्स में प्लेजर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Either you do a masturbation hand practice और आपका नाइटफॉल हो जाए या फिर आप सेक्सुअल इंटीमेसी में इन्वॉल्व हों, ये तीनों लेवल पे आपके शरीर में एक हार्मोनल चेंज हो रहा है, एक हार्मोनल सिक्रीशन हो रहा है और वो हार्मोनल सिक्रीशन की वजह से ही ये रिएक्शंस कंप्लीट होती है, सेक्सुअल प्लेजर हम अचीव कर पाते हैं। वो जब तक वो केमिस्ट्री और कनेक्टिविटी और दिमाग के लेवल पे, शरीर के लेवल पे कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं होगा तो either you use a condom और नॉट, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये दिमागी है मसला, ये एक शारीरिक दिमागी व्यायाम है जिसको कनेक्टिविटी से हम इस्टेब्लिश करते हैं। CONDOM यूज़ सभी को करना चाहिए। हाँ, यदि कुछ ऐसी कंडीशंस है तो आप सेफ जो टाइम है उसका चुनाव करें, और यदि आप चाइल्ड प्रोड्यूस करना चाहते हैं तो उन ड्यूरेशंस में CONDOM आप यूज़ नहीं करेंगे, जस्ट कॉमन सी बात है। लेकिन और दूसरा जो टाइम्स है, आप कभी भी कैजुअल सेक्स में इन्वॉल्व ना हो। If you are involving in a casual sex तो आप CONDOM का इस्तेमाल करें और मेक श्योर करें। सबसे अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि लोगों को 10 साल हो गए, 5 साल हो गए, 20 साल हो गए, 25 साल हो गए या 30 साल हो गए, अभी भी उन दोनों लोगों के बीच में इस पे एक कंसल्टेशन, एक डिस्कशन नहीं हुआ है, उन्होंने कोई ओपिनियन नहीं बनाई है कि हमें अपनी सेक्सुअल लाइफ को किस तरह से परस्यू करना है, CONDOM यूज़ करना है या नहीं करना है, सेफ टाइम का चुनाव करना है या फिर CONDOM के साथ जाना है। तो I personally advise के दोनों लोग बैठें, इस पे बात करें और एक ओपिनियन बना लें और CONDOM यूज़ करें। कुछ दिन के बाद आप देखेंगे कि you feel much better यदि आपने पहले से CONDOM यूज़ नहीं किया है तो। अब मैं दूसरी समस्या पे आता हूँ कि देखा ये जाता है कि जब हम CONDOM यूज़ नहीं करते तो हम कैजुअली कभी भी आ, अपने पार्टनर के साथ इन्वॉल्व हो जाते हैं और उसका रिजल्ट होता है अनवांटेड प्रेगनेंसी। फिर उस प्रेगनेंसी को हम डील करते हैं बाय टैबलेट, वो केमिस्ट से लेंगे, हम दोस्तों से पूछेंगे, ऑफिस ऑफिस में पूछेंगे और वो दवाइयाँ हम खा लेते हैं। उससे कई बारी क्लीनिंग हो जाती है, कई बारी नहीं होती। ब्लीडिंग बड़े लंबे समय तक होती है, कभी ब्लीडिंग होगी कभी नहीं होगी, पेट दर्द होगा, वीकनेस आएगी, एनीमिया आएगा। और अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि कुछ लोगों ने, स्पेशली मैन ने, ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस बना दी है कि वो इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स पे लिया तो खिला देंगे या फिर उस तरह की एम्प्टी पिल क्लीनिंग के लिए दवाई दे देंगे। और वो इस प्रैक्टिस को लगातार कर रहे हैं और वो ये रियलाइज़ भी नहीं करते कि वो स्लोली अपने पार्टनर को किल कर रहे हैं, क्योंकि उससे एनीमिया होता है, ब्लड की कमी होती है, हार्मोनल चेंज आता है और एक मेंटल ट्रॉमा और लो ब्लड प्रेशर और वीकनेस का सामना करती है एक फीमेल। तो मेक ए नोट्स, प्लीज़ ये ना करें, ये बहुत ही डेंजरस है, अगेंस्ट ह्यूमैनिटी भी है और हेल्थ के प्रति ये एक बहुत ही आ, लापरवाही वाला रवैया है जो दोनों लोगों को बहुत बड़ी परेशानी में आफत में डाल सकता है। इवन सबसे ज़्यादा HIV और सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज जो होते हैं उसके पीछे without condom intercourse, without condom sex करना ही जिम्मेदार है। So make sure use a condom, save yourself, save your partner and live healthily and enjoy the sex. Okay, thank you very much and take care.